हैल्लो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ चने के साग के कुट्टन की रेसिपी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो इसके लिए मैंने चने के साग को पहले यहाँ पर साफ़ कर लिया। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करना और रेसिपी देखने के लिए वीडियो को फुल वॉच कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर चने के साग को मैंने साफ़ कर लिया। आप इसको धोकर सुखाने के लिए पहले ही रख दीजिए। तो मैंने इसको धोकर पहले सुखा लिया है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको याद दिला दूं, आप लाइक करना भूल जाते हो, नीचे लाइक का बटन है, लाइक ज़रूर कर दीजिए। तो मैंने यहाँ पर सिलबट्टा लिया है, आप खल्लड़ में भी इसको बना सकते हो, पर मैंने पहले सिल को यहाँ पर धो लिया था, फिर अच्छे से सुखा लिया है। अब मैंने खूब सारा इसमें लहसुन डाला है और अब यहाँ पर मैं आठ दस हरी मिर्च लूँगी और इनको हम इस तरह से छोटे-छोटे पीस में पहले इसको काट लेंगे। अगर आप चाहो तो पहले इनको काट कर एक प्लेट में भी इस तरह से आप रख सकते हो। फिर इनको इस तरह से सिलबट्टे पर डाल लीजिए और अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। उसके बाद हमें इन चीज़ों को हल्का सा पानी डालकर पीस लेना है। हमको इनको ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, हल्का मोटा मोटा सा ही पीसना है। आप इन्हें खल्लड़ में भी कर सकते हो, पर आप मिक्सी में यहाँ पर इनको नहीं कर सकते हो, क्योंकि मिक्सी में ये बहुत ही ज़्यादा बारीक हो जाएगा और बारीक ये नहीं बनता है। तो बस इस तरह से मैं इसको बारीक पीस लूँगी। तो देखिए, यहाँ पर मैंने इस तरह से इसको बारीक पीसा है, इसको ज़्यादा बारीक नहीं किया है, हल्का मोटा मोटा सा ही मैंने इसको रखा है। बस ऐसा ही हमको पीस लेना है। और अब हम इस तरह से इस पर चना का साग जो है कि वो रख देंगे और इस तरह से इसको इस पर कूटना है। मतलब इसी तरह से हमको बारीक करना है, इस पर पीसना नहीं है। इसी को चने के साग का कुट्टन कहते हैं। पहले मैं इसको बनाकर आपको दिखाती हूँ। तो इस तरह से हमको हल्का हल्का सा इसको कूटना है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत ही ज़्यादा सबको ये पसंद भी आएगा। एकदम चटपटा मसालेदार बनकर यहाँ पर ये तैयार होगा। इसे हम बिना गैस जलाए और कम मसालों के इसको बनाते हैं, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी भी बनता है। तो मैं इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके इसको रखती जाऊंगी और बनाती जाऊंगी।
इसको हम रोटी के साथ खा सकते हैं या फिर इस तरह से भी इसको खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा ये चटपटा सा टेस्टी लगेगा और सर्दियों में चना का साग आता है, उससे कई तरह की डिश बनती है। तो उसमें से एक रेसिपी ये वाली है, इसको हम बिना गैस जलाए बहुत ही कम समय में, बहुत ही कम सामान से, बहुत ही जल्दी से और झटपट से तैयार कर सकते हैं। बस इसको हमको पीसना नहीं है, बस इस तरह से इसको कूटते रहना है। तो ये हमारा बनकर तैयार है और अब हम इसको इकट्ठा कर लेंगे इस तरह से। तो बस अब हम इसको किसी भी बर्तन में इसको निकाल लेंगे। तो मैं इसको एक प्लेट में इसको निकाल लेती हूँ। तो बस इस तरह से ये बनकर तैयार हो जाता है और बहुत ही खाने में ये टेस्टी भी लगता है। तो यहाँ पर हमारे चने के साग का कुट्टन बनकर तैयार है। तो ये हमारा बनकर रेडी है। तो ये लीजिए फ्रेंड, यहाँ पर हमारे चटपटी सी रेसिपी बनकर तैयार है। इसी को चना के साग का कुट्टन कहते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करना। तो मिलते हैं अच्छी सी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, thanks for watching.